Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आप सभी को study with Aim के द्वारा हिंदी की सीरीज़ भी प्रोवाइड कराई जा रही है और ये सीरीज़ आप सभी को डेली शाम पाँच बजे प्रोवाइड कराई जाती है, जो कि आपके आगामी Uttarakhand Police, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो आप सभी लोग हमारी सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। और अभी तक आप सभी को हिंदी की काफ़ी सारी क्लासेस प्रोवाइड करा दी गई हैं, तो जिन लोगों ने पुरानी क्लासेस नहीं देखी हैं तो study with Aim पर प्लेलिस्ट बना दी गई है, अपडेट कर दी गई है प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट पर आप विजिट करके पुरानी सारी क्लासेस एक साथ देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जाते हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, खड़ी बोली निम्नलिखित में से किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? तो देखिए, उपभाषा की अगर हम बात करें तो उपभाषा क्या होती है? देखिए, किसी बोली में जब साहित्य रचा या लिखा जाता है, ध्यान दीजिएगा, किसी बोली में जब साहित्य रचा या फिर लिखा जाता है और बोली का क्षेत्र सूक्ष्म न होकर विस्तृत हो जाता है तो उसे उपभाषा कहा जाता है। और खड़ी बोली किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? पश्चिमी हिंदी के। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। और देखिए, पश्चिमी हिंदी की सभी बोलियों का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है, ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पश्चिमी हिंदी की सभी बोलियों का विकास किससे हुआ है? शौरसेनी अपभ्रंश से। और इस हिंदी की कितनी बोलियां हैं? इस हिंदी की पांच बोलियां हैं। पश्चिमी हिंदी की पांच बोलियां हैं। कौन कौन सी? एक तो है आपकी कौरवी, दूसरी है ब्रज भाषा, तीसरी है हरियाणवी, चौथी है बुंदेली और पांचवी है कन्नौजी। तो पांच बोलियां हैं पश्चिमी हिंदी की। और जो आपकी कौरवी बोली है, कौरवी बोली को ही क्या कहा जाता है? खड़ी बोली कहा जाता है। ये ध्यान रखेंगे, कौरवी बोली को ही खड़ी बोली कहा जाता है। कौरवी या खड़ी बोली जो बोली है, तो इस भाषा का जो मूल नाम था वो क्या था? कौरवी था। इस भाषा का मूल नाम कौरवी था। साहित्य भाषा बनने के बाद खड़ी बोली इसका नाम पड़ा। और खड़ी बोली का अन्य नाम क्या है, ये भी आयोग के द्वारा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको नोट कर लेना है। खड़ी बोली का अन्य नाम है सर हिंदी। सर हिंदी इसका अन्य नाम है। और ब्रिज भाषा जो है ये पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली है। हरियाणवी की अगर हम बात करें तो इस बोली को बांगरू भी कहा जाता है। हरियाणवी बोली को क्या कहा जाता है? बांगरू भी कहा जाता है। ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है। और बुंदेली ये झांसी ग्वालियर क्षेत्र में बोली जाने वाली बोली है। कन्नौजी की बात की जाए तो कन्नौजी कानपुर, इटावा व पीलीभीत क्षेत्र में बोली जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र संस्मरण संग्रह के रचनाकार कौन है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए, पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र ये संस्मरण संग्रह है और इसके रचनाकार बताना है कौन है, तो इसके रचनाकार हैं मनोहर श्याम जोशी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, मनोहर श्याम जोशी, इनके जन्म की अगर हम बात करें तो वर्ष 1933 में इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? अजमेर में हुआ था। अजमेर में इनका जन्म हुआ था वर्ष 1933 में। और ये मूल रूप से कहाँ के थे ये भी पूछा जा सकता है। मूल रूप से ये थे अल्मोड़ा के, उत्तराखंड राज्य में अल्मोड़ा के थे ये मूल रूप से। और इन्होंने दिनमान पत्रिका में सहायक संपादक व साप्ताहिक हिंदुस्तान पत्रिका में संपादक के रूप में कार्य किया। मनोहर श्याम जोशी को क्याप नामक उपन्यास के लिए, क्याप नामक उपन्यास के लिए वर्ष 2005 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और लखनऊ में लखनऊ, ये ध्यान रखेंगे, लखनऊ में लखनऊ। इसके अलावा पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र, लखनऊ और लखनऊ, पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र, ये मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखित संस्मरण संग्रह है। ये ध्यान रखेंगे, आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लखनऊ में लखनऊ, पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र आदि मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखित संस्मरण संग्रह है। और इनके द्वारा लिखित साक्षात्कार संग्रह की अगर हम बात करें तो बातों बातों में, इसके अलावा 21वीं सदी, तो इनके ये साक्षात्कार संग्रह हैं। ये भी महत्वपूर्ण है, पूछे जा सकते हैं, तो नोट कर लीजिएगा। मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखित साक्षात्कार संग्रह में कौन-कौन से संग्रह हैं? एक तो है बातों बातों में, दूसरा है इक्कीसवीं सदी। तो ये हैं इनके साक्षात्कार संग्रह जो कि आयोग द्वारा पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कमल का पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए कमल के पर्यायवाची कौन-कौन से होते हैं? कमल के पर्यायवाची होते हैं पदम, नलिन, राजीव, अरविंद, उत्पल, सरोज, कंज, सरहिज, जलज, नीरज। तो सरोज भी होता है लेकिन अम्बुद नहीं होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन नहीं है ये बताना है, अम्बुद आपका राइट आंसर हो जाएगा। और अम्बुद के पर्यायवाची शब्दों की अगर हम बात करें तो अम्बुद के पर्यायवाची कौन-कौन से होते हैं? धराधर, इसके अलावा वारीवाद, धराधर, वारीवाद, इसके अलावा वारीधर, बादल, मेघ, घन, जलधर, जलद, वारिद, ये सब पर्यायवाची शब्द हैं किसके? अम्बुद के। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है काव्य रचना कुकुरमुत्ता के रचनाकार कौन है? तो देखिए काव्य रचना है कुकुरमुत्ता और इसके रचनाकार कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी में मुक्तक छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट कर लीजिए। किस छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला? हिंदी में ये मुक्तक, मुक्तक छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं। और निराला जी के काव्य संग्रहों संग्रह की अगर हम बात करें तो इनका काव्य संग्रह कौन-कौन सा है? परिमल, गीतिका, इसके अलावा कुकुरमुत्ता है, अणिमा है, बेला है, नए पत्ते हैं, अर्चना है, आराधनाएं हैं, तुलसीदास है, गीत कुंज है, राम की शक्ति पूजा है, शिवजी का पत्र है, गर्म पकौड़ी है और मास्को डायलॉग्स हैं। तो ये इनका काव्य संग्रह है। यहाँ पे लिखने में काफ़ी टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं बता दे रही हूँ, तो आप नोट डाउन कर लीजिए। और उपन्यासों की अगर हम बात करें सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के, तो इनका उपन्यास है एक अप्सरा, जो कि कब प्रकाशित हुआ था? 1931 में, 1931 में ये प्रकाशित हुआ था। इसके अलावा है अलका, प्रभावती, निरूपा और बल्लोसुर बकरियां, ये सभी इनके उपन्यास है जो कि आयोग द्वारा पूछे जा सकते हैं। और निराला जी का छायावाद, निराला जी जो हैं तो इनको छायावाद का क्या कहा जाता है? महेश कहा जाता है। तो आपसे पूछा जाए कि किस कवि को छायावाद का महेश कहा जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है इन्हें सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो हैं तो इन्हें क्या कहा जाता है? छायावाद का महेश कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नांकित में से अशुद्ध निम्नांकित में से शुद्ध वाक्य है। तो शुद्ध वाक्य इनमें से आपको ढूंढ लेना है। मैं आपको बता देती हूँ, मैं अनेक विद्वानों से मिला हूँ, तो ये आपका बिल्कुल शुद्ध वाक्य हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आपका बंटी किस विधा की रचना है? तो देखिए आपका बंटी ये किस विधा की, ये एक उपन्यास है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आपका बंटी उपन्यास प्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी की रचना है। प्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी, मन्नू भंडारी की ये रचना है आपका बंटी, ये ध्यान रखेंगे। और यह बाल मनोविज्ञान पर लिखा एक बहुचर्चित और कालजयी उपन्यास है। अगला क्वेश्चन देखें, बर्बाद हो जाने पर भी अहंकार बना रहना के लिए सटीक लोकोक्ति है। तो देखिए बर्बाद हो जाने के बाद भी अहंकार बना रहना के लिए सटीक जो लोकोक्ति हो जाएगी वो क्या हो जाएगी? रस्सी जल गई पर ऐठन नहीं गई, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, किस कवि को एक भारतीय आत्मा कहा जाता है? ये भी आपका यूनिक क्वेश्चन है। तो देखिए कौन से ये कवि हैं जिनको एक भारतीय आत्मा कहा जाता है? ये हैं माखनलाल चतुर्वेदी। और माखनलाल चतुर्वेदी की कविताएं राष्ट्रीय भावना से युक्त हैं, ये ध्यान रखेंगे। माखनलाल चतुर्वेदी की जो कविताएं हैं वो किससे युक्त हैं? राष्ट्रीय भावनाओं से युक्त हैं, इसलिए इन्हें भारतीय आत्मा कहा जाता है। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट और मैं बता देती हूँ आपको, नोट डाउन कर लीजिए। हिंदी साहित्य अकादमी का प्रथम जो पुरस्कार है ये वर्ष 1955 ईस्वी में माखनलाल चतुर्वेदी को इनकी एक रचना है जिसका नाम क्या है? हिम तरंगिनी। हिम तरंगिनी, तो हिम तरंगिनी नामक जो इनकी एक रचना है तो इसके लिए इन्हें दिया गया था, ये ध्यान में रखेंगे। कब दिया गया था? वर्ष 1955 ईस्वी में। हिंदी साहित्य का प्रथम जो पुरस्कार था वो वर्ष 1955 ईस्वी में माखनलाल चतुर्वेदी को इनकी काव्य रचना हिम तरंगिनी के लिए दिया गया। नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टिप्पण का मुख्य उद्देश्य है। तो देखिए टिप्पण का जो मुख्य उद्देश्य रहता है वो क्या होता है? मामलों को नियमानुसार निपटाना। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए टिप्पण की अगर हम बात करें तो किसी विचाराधीन पत्र अथवा प्रकरण को निपटाने के लिए उस पर राय, मंतव्य अथवा आदेश, निर्देश दिया जाता है तो उसको टिप्पण कहा जाता है। और टिप्पण को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? नोटिंग।
अंग्रेजी में इसको कहा जाता है नोटिंग, ये ध्यान रखेंगे। टिप्पण का मुख्य उद्देश्य मामलों को यथाशीघ्र निपटाना है और संरचना की दृष्टि से टप टिप्पण कितने प्रकार के होते हैं ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो संरचना की दृष्टि से तीन प्रकार के टिप्पण होते हैं, ये ध्यान रखेंगे। और टिप्पण को ही टिप्पणी भी बोला जाता है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर मूल स्वर नहीं है? तो देखिए मूल स्वरों की अगर हम बात करें तो मूल स्वर क्या होते हैं? जिन स्वरों की उत्पत्ति किसी दूसरे स्वरों से नहीं होती है उन्हें कहा जाता है मूल स्वर। ये ध्यान रखेंगे, किसी स्वरों की, जिन स्वरों की उत्पत्ति किसी दूसरे स्वरों से नहीं होती है उनको मूल स्वर कहा जाता है। और हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या कितनी होती है? चार होती है। हिंदी वर्णमाला में चार मूल स्वर हैं। कौन कौन से ये मूल स्वर हैं? अ है आपका, छोटी ई है, छोटा ऊ है और री है। तो ये चार मूल स्वर हैं हिंदी वर्णमाला में, नोट कर लीजिए। और हिंदी वर्णमाला में कुल स्वरों की संख्या पूछी जाए तो कुल स्वर हैं हिंदी वर्णमाला में ग्यारह, जिनमें से चार मूल स्वर हो गए और बाकी जो बचे स्वर हैं उनको क्या कहा जाता है? उन्हें संधि स्वर कहा जाता है। तो बताइए इनमें से मूल स्वर कौन सा नहीं है? इनमें से नहीं है मूल स्वर आपका ए, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। इस तरीके से आप अगर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं तो आप हिंदी तो बिल्कुल करेक्ट कर ही लेंगे। तो हिंदी से भी काफ़ी हेल्प मिल जाती है आपको। अगर 20 नंबर में से आपने 18-19 नंबर भी खींच लिए तो काफ़ी आपको हेल्प मिल जाएगी आपके आगामी एग्ज़ाम में। आपको आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप सभी लोग इस सेशन को शेयर कीजिएगा। आप सभी लोगों का ही ये चैनल है और आपको इसे आगे लेके जाना है और आप सभी के लिए जी तोड़ यहाँ पे मेहनत की जा रही है study with Aim के द्वारा। रात को आठ बजे आप सभी को आज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिलेगा जिसको यहाँ पे study with Aim पर सॉल्व कराया जाएगा आप सभी लोगों को, तो उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा आठ बजे रात को। अगला है उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद हैं। तो उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद कौन-कौन से हैं? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से एकार्थी शब्द हैं। तो देखिए एकार्थी शब्द क्या होते हैं, नाम से ही पता चल रहा है एकार्थी शब्द क्या होते हैं। ऐसे शब्द जिनका साधारणतः एक ही अर्थ होता है, ये ध्यान रखेंगे। एकार्थी मतलब यानी एक अर्थ।
ऐसे शब्द जिनका साधारणतः एक ही अर्थ होता है, कोई दूसरा अर्थ प्रकट नहीं होता, ऐसे शब्दों को क्या कहा जाता है? एकार्थी शब्द कहा जाता है। जैसे देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञाएं इस प्रकार के शब्दों के अच्छे उदाहरण रहते हैं, ये ध्यान रखेंगे। और व्यक्तिवाचक संज्ञाएं जैसे कि मनुष्यों के नाम हो गए, मनुष्यों के नाम में कमला, राधा, राम, मोहन, तो ये जो शब्द होते हैं ये एकार्थी शब्द होते हैं। ऐसे ही नदियों के नाम जैसे कि गंगा, सिंधु, इसके अलावा ब्रह्मपुत्र, नील, तो ये सभी भी क्या होते हैं? एकार्थी शब्द ही होते हैं। और नगरों के नाम भी एकार्थी शब्द होते हैं। दिनों के नाम देखें तो दिनों के नाम भी लगभग एकार्थी शब्द में आते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। यानी कि जो व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं ये इन शब्दों के अच्छे उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो पत्र सरकारी विभागों, संबद्ध अधीनस्थ और स्वायत्तशासी निकायों, विदेशी सरकारों, राज्य सरकारों, स्वैच्छिक संस्थाओं अथवा व्यक्तियों को लिखा जाता है उसे कहते हैं। तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है सरकारी पत्र। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखें, देवनागरी लिपि अधिकांशतः है। तो देखिए देवनागरी लिपि से डेली एक क्वेश्चन रखा ही जा रहा है, तो देवनागरी लिपि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये क्वेश्चन तो आयोग के द्वारा यहाँ से बन सकता है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन रखा जाता है। तो देवनागरी लिपि अधिकांशतः कैसी है? वर्णात्मक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट भी आपको यहाँ पे बताए जाते हैं देवनागरी के बारे में, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए देवनागरी लिपि नागरी लिपि के पश्चिमी शाखा की एक प्रमुख लिपि है, ये ध्यान रखेंगे। देवनागरी लिपि नागरी लिपि के पश्चिमी शाखा की एक प्रमुख लिपि है। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम उल्लेख आठवीं नौवीं शती के गुजराती राजा जय भट्ट के लेख में मिला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट आपको और बता दूं, इसको नोट कर लीजिएगा, देवनागरी से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में, ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में देवनागरी सुधार समिति का गठन किया। ये ध्यान रखेंगे, आपसे पूछा जाए कि देवनागरी सुधार समिति का गठन किस वर्ष किया गया, तो आपको याद रखना है वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में। और इसके प्रमुख, इस समिति के प्रमुख जो अध्यक्ष बनाए गए वो कौन बनाए गए? नरेंद्र देव। नरेंद्र देव इस समिति के अध्यक्ष थे। तो ये सभी आपके महत्वपूर्ण पॉइंट रहते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो किसी भी क्वेश्चन में, इसलिए आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट भी साथ में बताए जाते हैं ताकि आयोग कोई भी क्वेश्चन पूछ ले आपसे तो आप करेक्ट करके आएँ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राजभाषा के प्रयोग का मुख्य क्षेत्र है। तो देखिए राजभाषा के प्रयोग का मुख्य क्षेत्र क्या है, जल्दी से बताएं।
राजभाषा के प्रयोग का मुख्य क्षेत्र न्यायपालिका है, विधायिका है, कार्यपालिका है या फिर उपयुक्त सभी हैं। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप जल्दी से अपना राइट आंसर लगाएं। देखिए राजभाषा के प्रयोग का जो मुख्य क्षेत्र है वो न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका सभी है, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, समाचार लेखन की सबसे प्रचलित, प्रभावी और लोकप्रिय शैली है। काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है, इसको जरूर ध्यान में रखें। समाचार लेखन की सबसे प्रचलित, प्रभावी और जो लोकप्रिय शैली है, तो इनमें से कौन सी शैली है ये? ये है उल्टा पिरामिड शैली। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न वाक्यों में से संयुक्त वाक्य कौन सा है? तो देखिए दिए गए जो वाक्य हैं आपके, इनमें से संयुक्त वाक्य आपको बताना है, संयुक्त वाक्य कौन सा है। तो देखिए इन वाक्यों में संयुक्त वाक्य है आपने परिश्रम किया और उत्तीर्ण हो गए, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए संयुक्त वाक्य क्या होता है ये भी आपको पता रहना चाहिए। कैसे आप पहचानेंगे कि किसी वाक्य में संयुक्त वाक्य है? देखिए दो या दो से अधिक सरल वाक्य संयोजक अवयव से जुड़े होते हैं तो वो संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। ये ध्यान रखेंगे, दो या दो से अधिक सरल वाक्य संयोजक व अव्यय से जुड़े होते हैं तो उन्हें संयुक्त वाक्य कहा जाता है, यानी कि वो संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। और संयोजक अव्यय क्या होते हैं? देखिए संयोजक अव्यय होते हैं आपके और, एवं, तथा, या, अथवा, इसके अलावा अतः, इसलिए, फिर भी, फिर या भी, इसके अलावा किंतु, परंतु, पर, तो। तो ये सभी जो अव्यय होते हैं ये संयोजक अव्यय होते हैं। तो दो या दो से अधिक सरल वाक्य संयोजक अव्यय से जुड़े हों तो ऐसे वाक्य आपके संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। अब यहाँ पे आपको जो वाक्य दिया हुआ है, अपने आपने श्रम किया और उत्तीर्ण हो गए, तो यहाँ पे जो आपका संयोजक अव्यय है वो कौन सा है? और है। तो ये आपका हो गया संयुक्त वाक्य। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है। तो देखिए तत्सम शब्द कई बार मैंने बता दिया आप सभी को, संस्कृत के ऐसे शब्द जिनका प्रयोग हम आज भी ज्यों का तो अर्थात उसी रूप में करते हैं, तो ऐसे शब्द आपके तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो इनमें से तत्सम शब्द छांटिए जल्दी से, कौन सा हो जाएगा? आज्ञा। आज्ञा है आपका तत्सम शब्द। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है, तो देखिए इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा हो जाएगा? शुद्ध शब्द जल्दी से आप छांट लीजिए, इनमें से कौन सा होगा? अंत्याक्षरी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इत्यादि का sandi vichhed है, तो इत्या इत्यादि का sandi vichhed क्या हो जाएगा? इति धन आदि, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारी YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और रात को आठ बजे आपका आज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन आने वाला है, तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा। काफ़ी यूनिक पेपर रहता है और उससे काफ़ी चांसेस है आपके आगामी एग्ज़ाम में क्वेश्चन रिपीट हों, साथ ही साथ काफ़ी हेल्पफुल भी रहेगा आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए। तो उसके लिए आप रात को आठ बजे तैयार रहिए। उससे पहले क्विज़ कराई जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे, तो आप क्विज़ भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।